ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाएं जवानों से मुलाकात की इसने पहले सिर्फ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाप विपिन रावत को इस दोरे के लिए आना था जानकारी के मुताबिक अपने इस दोरे में प्रधान मंत्री नरेंद मोदी 14 कोप्स के अधिकारियों के साथ बात करेंगे इसके अलामा स्टीडियस विपिन रावत के साथ मिलकर मौजूदा इस्तिति का जायजा लेंगे इस दोरान नार्दान आर्मी कमांड के लेफटिनेंट जनरल वाई के जोशी लेफटिनेंट जनरल हरिंदर सिंग भी मौजूद होंगे मईस से ही चीन के साथ बॉर्डर पर तनाव जारी है और बॉर्डर पर लगातार गंभी रिस्तित बनी हुई है इस वीज प्रधान मंत्री नरिंद मोधी का यहां पर पहुंचना हर किसी को चौकाता है इस से पहले शुक्रवार को सिर्फ रक्षा मंत्री राजना सिंग को ले जाना था लेकिन गुरुवार को उनके कारिकरम में बदलाव कर दिया गया फिर तैह हुआ था कि सिर्फ विपिन रावत ही ले जाएंगे अधिकारियों के साथ होनी थी बैठक शुक्रवार को सिर्फ विपिन रावत को यहां पर नौर्थ कमांड और 14 कॉप्स के अधिकारियों के साथ बैठक करनी थी इस तोरान चीन के साथ मौजूदाता नाओ बॉर्डर के इस्तिधी का जाजा लेना था इससे पहले सेना प्रमुक MM नर्वडे भी मौजूद रहे जहां पर उन्होंने गलवान घाटी में घायल हुए जवानों से मुलाकात की थी इसके अलावा सेना प्रमुक ने इस्टन लद्दाक के फारवर्ड पोस्ट पर जाकर हलात का जायजा लिया था सेना प्रमुक ने जवानों से कहा था कि अपना काम सांदार रहा है लेकिन अभी ये काम पूरा नहीं हुआ प्रैम निउस 24 ब्यूरो रिपोर्ट